हेलो फ्रेंड्स, पिछले क्लास में हम लोग पढ़े थे s block का फिजिकल प्रॉपर्टी तक। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज। केमिकल प्रॉपर्टीज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से neet में 10 क्वेश्चन लास्ट 12 इयर्स में पूछे गए हैं, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग ncert का लाइन टू लाइन नोट्स बनाएंगे। देखिए स्टार्ट करते हैं। अल्कली मेटल्स होते हैं जो हाईली रिएक्टिव होते हैं। क्यों? क्यों? Due to increase down the their size, ठीक है। ये बहुत रिएक्टिव होते हैं, इनका साइज बहुत बड़ा होता है, इनका न्यूक्लियस से जो इनका लास्ट इलेक्ट्रॉन होता है उसका इंटरेक्शन बहुत कम होता है, इसलिए बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, ठीक है, ड्यू टू लार्ज साइज, ठीक है। अब देखिए reactivity increase down the group, नीचे नीचे क्या होता है, लिथियम से सीजियम तक क्या होता है, साइज बढ़ते जाता है। जैसे जैसे साइज बढ़ेगा वैसे वैसे इलेक्ट्रॉन का दूरी बढ़ेगा, वैसे वैसे ये रिएक्टिव होते जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक पॉइंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लिथियम is least reactive, ठीक है। और उसके बाद इसका जो सबसे जो नीचे वाला एलिमेंट है caesium, caesium is most reactive, ठीक है। इस लाइन का बहुत यूज होगा, सीजियम is least reactive, ठीक है। अब इसका रिएक्टिविटी विथ एयर देखेंगे। यहाँ देखिए रिएक्टिविटी विथ एयर, ये टर्निश इन ड्राई एयर, मतलब ये ड्राई एयर में भी यह रिएक्ट, रिएक्ट कर जाता है, ड्राई एयर के साथ भी रिएक्ट कर जाता है। और मॉइस्चर हो तो हाइड्रोक्साइड बना जाता है, एम ओ एच बना जाता है। ये याद रखिएगा कि जो इसका कंपाउंड बनता है अल्कली मेटल्स का कंपाउंड, हमेशा उसका ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन होता है, ठीक है। यहाँ देखिए, <clears throat> यहाँ से एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया था, दो हज़ार, दो हज़ार बारह में क्वेश्चन आया था कि ये कौन सा एम टू ओ के फॉर्म में कौन सा एलिमेंट ऑक्साइड बनाता है, तो इसका आंसर था लिथियम, ठीक है। यहाँ देखिए ये जो होते हैं ये ऑक्साइड होते हैं, ये जनरली ऑक्साइड में आता है, ठीक है। और ये पर ऑक्साइड में आता है और ये सुपर ऑक्साइड में आता है, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आता हुआ आता है, ये जो पर ऑक्साइड बनाता है इसमें इसका प्लस वन है, इसमें भी प्लस वन है, इसमें भी प्लस वन है, सबका प्लस वन होता है। लेकिन ऑक्साइड में ऑक्सीजन का टू माइनस होता है, ठीक है। और पर ऑक्साइड में ऑक्सीजन का माइनस वन होता है, ठीक है, वन माइनस, ठीक है, माइनस वन होता है, क्योंकि पर ऑक्साइड, पर मतलब क्या, प्रति, प्रति पर ऑक्साइड का मतलब है प्रति ऑक्सीजन एक, माइनस एक, ठीक है। सुपर ऑक्साइड क्या होता है, ये बहुत सुपर है, ठीक है, इसलिए इसका हाफ होता है, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन आता है। <clears throat> अब देखिए जो ये ओ टू माइनस है स्टेबल विथ लार्ज कैटायन, ठीक है। ये देखिए ये K O two, M O two जो फॉर्म है, एम ओ टू फॉर्म है, ये हायर जो लोअर जो हायर इसका एलिमेंट्स है उनके साथ है, ये पोटेशियम, रूबिडियम और सीजियम, क्योंकि इनका साइज बहुत बड़ा होता है, ठीक है। और जो ओ टू माइनस है इसका, इसका जैसे कि ओ टू माइनस, ठीक है, तो इसका ये स्टेबल होता है लार्ज कैटायन के साथ, ठीक है। O minus two large cation के साथ ये स्टेबल होता है, ठीक है, क्योंकि इसका जो चार्ज होता है वो इसको डिस्टॉर्ट कर देता है, जितना बड़ा होता है उतना ज़्यादा स्टेबल होता है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट है जो ऑक्सीडेशन स्टेट है, स्टेट है, इसमें सबका प्लस वन होता है। जो अल्कली मेटल्स का है, जैसे कि इस वन ग्रुप का जो होता है ये लिथियम, सोडियम, इस सब का प्लस वन होता है, ठीक है। और जो सेकेंड ग्रुप का होता है बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, इनका प्लस टू होता है, ठीक है। चलिए अब जो लिथियम होता है वो लिथियम का एक एक्सेप्शन है, यहाँ पे लिथियम क्या है, एक एक्सेप्शन है, ठीक है। लिथियम का बहुत सारा एक्सेप्शन है, ये लिथियम नाइट्रोजन के साथ भी रिएक्ट कर जाता है, ठीक है, नाइट्रोजन के साथ ये, ये देखिए लीस्ट रिएक्टिव है, ठीक है, लीस्ट रिएक्टिव है, लेकिन फिर भी नाइट्रोजन के साथ रिएक्ट करता है। और देखिए सेम जैसे कि इसका जो डायगोनल प्रॉपर्टी था, पिछले क्लास में पढ़ाए थे हम लोग, पढ़े थे कि डायगोनल जो प्रॉपर्टी है लिथियम और मैग्नीशियम, बहुत सारा जो कैरेक्टरिस्टिक है वो इसका सेम होता है, सिमिलर होता है। तो इसमें एक नाइट्रोजन वाला भी है, ठीक है, ये भी नाइट्रोजन के साथ रिएक्ट कर जाता है, ये भी नाइट्रोजन के साथ रिएक्ट कर जाता है, ठीक है। अब रिएक्टिविटी टुवर्ड्स वाटर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो they are kept in kerosene oil, ये थोड़े से रिएक्टिव होते हैं, ये जो ये alkali metals are highly reactive so kept in kerosene oil, ठीक है।
जो किरोसिन ऑयल होता है इसमें ये लोग रखे जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है, what is oxygen, oxygen state of, state of OS of potassium in K O two, ठीक है। तो ये पोटासियम का हमेशा ऑक्सीजन स्टेट प्लस वन ही होगा, ठीक है, ये कोई भी कंपाउंड हो, ठीक है, उससे मतलब नहीं है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक आपको बता देते हैं जो नाइट्राइड्स होते हैं, नाइट्राइड्स वैसे ये नाइट्राइड्स जो होते हैं आयनिक होते हैं, जो एल आई थ्री एन होता है या M G three N two होता है, ठीक है, एल आई थ्री एन होता है या M G three N two होता है, ये आयोनिक होता है, ठीक है। चलिए अब जो नेक्स्ट पेज पे दिया हुआ है रिएक्टिविटी विथ वाटर, ठीक है, यहाँ पे हम लोग कुछ पॉइंट्स पढ़ेंगे। यहाँ भी एक नाइन्टी एट में एक आया था प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एक है, वो लंबा चौड़ा क्वेश्चन है, बस उसमें ये यूज हुआ है कि वाटर के साथ अगर कोई मेटल को वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं तो वहाँ पे यहाँ पे मेटल का हाइड्रोक्साइड बनेगा और हाइड्रोजन गैस बनेगा, ठीक है। अब देखिए ये क्या होता है कि वाटर के साथ रिएक्टिविटी हम लोग ई नॉट माइनस से देखते हैं, ठीक है। ये आपको रिएक्टिविटी सीरीज है, जैसे कि रिएक्टिविटी सीरीज अगर देखें तो आप सबसे ऊपर लिथियम होता है, इसका ट्रिक भी है, लेके बांसुरी काना, जो कृष्ण जी थे उनके पास बांसुरी था और उनका नाम काना था, ठीक है, तो लेके बांसुरी काना। इसमें देखिए, इसमें लिथियम हाईली रिएक्टिव है, ठीक है, और सोडियम इसमें सबसे कम रिएक्टिव है, ये सबसे हाईली रिएक्टिव अगर रिएक्टिविटी विथ रिएक्टिविटी सीरीज, लेकिन यहाँ पे ये लीस्ट रिएक्टिव है, ठीक है, ये इसलिए एक्सेप्शन है, बहुत बहुत ज़्यादा एक्सेप्शन है इसके साथ, लिथियम के साथ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसका most negative E, E naught होता है, इसका जो ई होता है बहुत नेगेटिव होता है, लेकिन ये लीस्ट रिएक्टिव है, ठीक है। अदर मेटल्स एक्सप्लोसिवली रिएक्ट, ठीक है, वाटर के साथ ये सब मेटल हुए हैं, ये रिएक्टिविटी में सीरीज में नीचे आते हैं, लेकिन वाटर के साथ ज़्यादा रिएक्टिव है, ठीक है। और ये जो है ये लिस्ट विगोरस है, ठीक है, इसका जो रिएक्शन है वो लिस्ट विगोरस है, ठीक है, उतना तेज नहीं होता है। अब देखिए रिएक्शन विथ प्रोटोन डोनर, ठीक है, प्रोटोन डोनर क्या होता है, जो एच प्लस, एच प्लस जो डोनेट करें, जैसे कि एग्जांपल्स है R O H, N H four plus, मतलब अल्कोहल, ये गैसियस अमोनिया और अल्काइंस, ठीक है। इसमें क्या होता है कि ये ऑर्गेनिक का थोड़ा पार्ट है, आर ओ एच, ठीक है। तो ये एसिडिक हाइड्रोजन है तो ये H plus से रिलीज कर देता है। यहाँ पे एन एच फोर को अगर एन एच थ्री बने, ठीक है, और प्लस H plus ये भी रिलीज करता है। और ये क्या होता है, ये भी, ये भी एसिडिक हाइड्रोजन है, ये भी H plus release होता है, ठीक है। तो जो H plus release होता है वो जैसे कि एल आई है, तो एल आई के साथ H plus अगर आएगा तो यहाँ पे एल आई एच बन जाएगा, ठीक है। तो ये प्रोटोन डोनर्स के साथ रिएक्ट कर जाते हैं, ठीक है, रिएक्टिव टुवर्ड्स डाई हाइड्रोजन, ठीक है। अब देखिए ये जो पॉइंट है लिथियम is least reactive, ठीक है, ये आपको इस चैप्टर में हर जगह आएगा, ठीक है। जो हाइड्रोजन के साथ रिएक्टिविटी है इसका वो देखिए, वैसे तो ये हाइड्रोजन के साथ अच्छे रिएक्शन नहीं देते हैं, जैसे कि आपको देखिए यहाँ ncert में लिखा है, एक डाटा दिया हुआ है, छः सौ तिहत्तर केल्विन पे रिएक्ट करता है अल्कली मेटल्स, ठीक है, अल्कली मेटल्स। लेकिन जो लिथियम है वो 1073 के पे रिएक्ट करता है। इसको ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए, लिथियम को ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए, इसीलिए लिथियम लिस्ट रिएक्टिव है। देखिए यहाँ पर रिएक्टिविटी सीरीज में सबसे आगे आता है, मोस्ट ज़्यादा सबसे निगेटिव ई not value इसका होता है, लेकिन यहाँ पे हर जगह ये लिस्ट रिएक्टिव होता है, ठीक है। ये जो इसका हाइड्राइड्स बनाते हैं वो रिएक्टर क्या बनाते हैं, हाइड्राइड्स बनाते हैं, एम एच फॉर्मूला जैसे हाइड्राइड्स बनाते हैं, जैसे एल आई एच हो गया, एन एच हो गया, ये हाइड्राइड्स बनाते हैं, ठीक है। ये हाइड्राइड्स आयनिक सॉलिड्स होते हैं, ठीक है। ये हाइड्राइड्स कैसे होते हैं, आयनिक सॉलिड्स होते हैं, ठीक है। ये आयनिक हाइड्राइड्स हैं और इनका नाम सलाइन हाइड्राइड भी है, ठीक है। ये आपको हाइड्रोजन चैप्टर में मिलेगा, आयनिक हाइड्राइड्स होते हैं उसके कुछ वहाँ पे दिया हुआ है कैरेक्टरिस्टिक, ठीक है। ये क्रिस्टलाइन होता है, क्रिस्टलाइन होता है, फिर ये नॉन वोलेटाइल होते हैं, फिर ये नॉन कंडक्टिंग होते हैं इन सॉलिड्स, ठीक है। लेकिन इनके जो लिक्विड्स होते हैं वो कंडक्टिंग होता है, ठीक है। और फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, confirms, confirms H minus existence, ठीक है। हम लोग H plus तो बहुत जगह देखते हैं, लेकिन ये ऐसा रिएक्शन है जो H minus के एग्जिस्टेंस को कंफर्म करता है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान रखिएगा, neet पूछ सकता है, ठीक है।
अब देखिए, अब जो हाइड्राइड्स हैं हम लोग, तो ये सब जो हाइड्राइड्स हैं बहुत इंपॉर्टेंट हाइड्राइड है L I A L H four, ठीक है। इसके बारे में भी हम लोग को पढ़ना है, नेक्स्ट किस क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। अब इसको ध्यान रखिए, ठीक है। अब देखिए रिएक्टिविटी टुवर्ड हाइड्रोजन, हैलोजन, जो हैलोजन होते हैं, हैलोजन कौन से होते हैं जो जिनको एक से डोनेट किया जाता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन होते हैं हैलोजन्स, ठीक है। इनका जो आयनिक हैलाइड होता है, ठीक है, इनका हैलाइड कैसा होता है, आयनिक होता है, ठीक है। अब देखिए जो L I X, L I X जितना होता है ये आयनिक होते हैं, लेकिन यहाँ फिर एक एक्सेप्शन, ठीक है, एक्सेप्शन, ये जो लिथियम होता है इसके बहुत सारे एक्सेप्शन है, ठीक है। एक जगह आपको वीडियो बना देंगे लिथियम का केवल एक्सेप्शन, ठीक है। ये, ये क्या होते हैं, कोवैलेंट होते हैं। क्यों कोवैलेंट होते हैं? क्योंकि लिथियम जो है, लिथियम वो लिथियम आयन बहुत छोटा होता है, ठीक है। यहाँ नीचे बढ़िएगा जैसे सोडियम आयन ये इससे बड़ा होता है, फिर पोटेशियम आयन ये इससे ही बड़ा होता है, तो ये सबसे छोटा होता है। और जो एक्स होता है, एक्स बहुत बड़ा होता है। जैसे यहाँ पे आप पढ़िएगा lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, ठीक है। तो इधर पीरियड में बढ़ने पे साइज क्या होता है, डिक्रीज होता है, लेकिन क्या होता है, इनका साइज इधर इंक्रीज होता है, ठीक है। इधर साइज इंक्रीज होता है, ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। ये फ्लोरीन को छोड़ के बहुत, ये सब बहुत बड़े होते हैं, सब बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है कि पोलराइजेशन क्या होता है, ये लिथियम पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ नेगेटिव चार्ज है, तो ये जितना बड़ा होगा उतना आसानी होगा इसको डिस्टॉर्ट करना, ठीक है। ये क्या होगा कि अगर ये छोटा है तो नेगेटिव चार्ज एक जगह कॉन्सेंट्रेट होगा, और ये बड़ा है तो ये नेगेटिव चार्ज सारा इधर आ जाएगा, तो इसका शेप बदल जाएगा, ठीक है। अब क्या हुआ कि ये जितना बड़ा होगा उतना ज़्यादा पोलराइजेशन, ठीक है, और जितना ज़्यादा पोलराइजेशन उतना ज़्यादा कोवैलेंट करेक्टर, ठीक है। ये जितना ज़्यादा पोलराइजेशन उतना ज़्यादा कोवैलेंट करेक्टर। अब देखिए लिथियम सबसे छोटा और इसमें आयोडीन सबसे बड़ा, तो जो एल आई आई होता है ये सबसे ज़्यादा कोवैलेंट, ठीक है। ये ncert का पॉइंट है, lithium iodide, iodide is most covalent in the nature, ठीक है, याद रखिएगा। अब देखिए, अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक क्या है हम लोग का, रिड्यूसिंग नेचर, ठीक है। जो रिड्यूसिंग नेचर का जो देखने का ये है स्केल है, वो ई नॉट स्केल है, ठीक है। और ये रिएक्टिविटी सीरीज भी ई नॉट स्केल पे चलता है, ठीक है। ये फिर देखिए यहाँ पे लिथियम, इसका ट्रिक है लेके बांसुरी काना, ठीक है। यहीं तक हम बता रहे हैं ट्रिक, अभी इसका बहुत लंबा है, किसी और वीडियो में बता देंगे।
तो यहाँ पे सबसे कम किसका है, सबसे कम ये निगेटिव में चलता है, ठीक है, इधर बढ़ता है, तो सबसे कम यहाँ पे एक हाइड्रोजन का क्या होता है, जीरो होता है, हाइड्रोजन के बाद पॉजिटिव हो जाता है। तो सबसे कम जो इसका है तो ये मोस्ट, ठीक है, रिड्यूसिंग, मोस्ट रिड्यूसिंग है, और ये सोडियम लीस्ट रिड्यूसिंग है, ठीक है। जो रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी होता है वो हिस, इसका ट्रिक है हिस, हाइड्रेशन एनर्जी से डिसाइड होता है, यहाँ पे आयोनाइजेशन से डिसाइड होता है, और फिर सब्लिमेशन से डिसाइड होता है। देखिए होता क्या है, कोई मेटल है सॉलिड में है तो इसको हम मेटल को गैस में बदलेंगे, ठीक है, मेटल को गैस में बदलेंगे तो इसको सब्लिमेशन बोलेंगे। फिर गैस है तो गैस को हम लोग आयन में बदलेंगे, ठीक है, तो इसको आयनाइजेशन बोल देंगे। और फिर आयन को जब हम लोग वाटर देंगे तो M plus H two O में चेंज हो जाएगा, ठीक है, तो इसको बोलेंगे हाइड्रेशन, इसी से बन जाता है हिस, ठीक है। अब देखिए lithium has hydration, highest hydration enthalpy क्यों है, इसका सबसे ज़्यादा रिड्यूसिंग नेचर क्यों है, क्योंकि इसका जो हाइड्रेशन एनर्जी है वो हाईएस्ट है। नेचर में लिथियम प्लस का हाईएस्ट हाइड्रेशन एनर्जी होता है, इसीलिए इसका लिथियम का most reactive, most reactive, most reducing, most reducing होता है इसमें, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है, यहाँ पे एक क्वेश्चन है, अगर इस क्वेश्चन को आपको अगर याद होगा ये रिएक्टिव सीरीज तो ये ऐसे ही बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सॉल्यूशन भी दिया है, इसको देख लीजिएगा। अब नेक्स्ट टॉपिक है solid solution in liquid ammonia, ठीक है। इसका ये अगर एंटिटी आपको ध्यान है ई एन एच थ्री, इसी पे सारा प्रॉपर्टी बेस करता है। ये डीप ब्लू होता है, ठीक है। जब लिक्विड अमोनिया को डालेंगे किसी, किसी भी ये पे, किसी भी अल्कली मेटल पे, तो ये एक डीप ब्लू सॉल्यूशन बनाएगा और ये कंडक्टिंग होगा और पारामैग्नेटिक होगा। देखिए ये आयंस बन रहे हैं तो आयंस कंडक्टिंग भी होंगे और इसमें ऑड इलेक्ट्रॉन है तो ये पारामैग्नेटिक भी होगा, ठीक है। इस, इससे सारा इसका कैरेक्टरिस्टिक आपको ये हो जाएगा, डिसाइड हो जाएगा। देखिए जब मेटल को एन एच थ्री देते हैं तो ये दो तरह का बनाता है, एक तो केटायन बनाता है और एक एनायन बनाता है। केटायन में क्या होता है, इसका जो चार्ज है इस पर आ जाता है और इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज है इस पर आ जाता है, ठीक है। Standing form amides and H two gas, जब इसको छोड़ देंगे, जैसे कि एक सॉल्यूशन बना दिए हैं और उसको बहुत देर के लिए छोड़ दिए हैं, तो क्या होगा, उसमें से हाइड्रोजन एच टू गैस निकलने लगेगा। जब एच टू गैस निकलेगा तो ये एक कंपाउंड बनेगा जिसको अमाइड्स बोलते हैं, ठीक है। और जब कंसनट्रेटेड करेंगे तो ब्लू टू ब्रॉन्ज हो जाएगा, मतलब जैसे ब्लू था तो अब ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज चेंज हो जाएगा, ठीक है।
ब्राउन चेंज होगा, ये याद रखिएगा, ब्लू टू ब्राउन चेंज होता है। और ये पैरामैग्नेटिक डायमैग्नेटिक होता है, ठीक है। मतलब इसका जैसे ये निकला तो इसका इलेक्ट्रॉन सब जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन था सब पेयर्ड हो गया, यहाँ अनपेयर्ड था फिर यहाँ पेयर्ड हो गया। अब देखिए, अब हम लोग यूजेज पढ़ेंगे जो लास्ट है आज के क्लास का। देखिए सबसे इसमें आपको हम ट्रिक बताएंगे, जैसे कि एल आई पी बी जो लीड होता है, लीड, लीड थोड़ा सा इसको वाइट मेटल बोलते हैं, ठीक है। और L I A L lithium aluminium का जो एलॉय होता है, इसमें एलॉय का यूज पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। तो एयरक्राफ्ट, ठीक है, देखिए एक ट्रिक है याद रखने का, जैसे कि आप पढ़िएगा एम जी और ए एल, इसका भी एयरक्राफ्ट में यूज होता है, ठीक है। तो आप, आप जैसे याद रख सकते हैं ए आई, ए एल को ए आई ट्रीट कर सकते हैं, इससे एयर, ठीक है, ये एयर में यूज होता है, तो एयरक्राफ्ट में भी होता है, एयरक्राफ्ट में इसका भी होता है, ठीक है। ये lithium magnesium armour, armour plates, armour जानते हैं जो, जैसे कि जो राजा महाराजा जो पहनते थे ये बॉडी में जंग के समय, उसी को आर्मर बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए एन ए और पी बी का जो इसका एलॉय से बनता है, ये एक कंपाउंड बनता है P B E T four, P B M E four या P B R E four. ये anti knocking, anti knocking in petrols, ठीक है। जैसे कि पेट्रोल्स का जो व्हीकल होता है, जो पेट्रोल लाता है टंकी पे, जो बड़ा बड़ा सिलेंडर में पेट्रोल भर के लाता है, उसमें क्या होता है कि एंटी नॉकिंग मीन्स उसमें फ्रिक्शन से फायर मतलब ब्लास्ट हो जाता है, फायर लग जाता है, आग लग जाता है, ठीक है। तो उसको रोकने के लिए ये यूज होता है। लेकिन आजकल lead free, lead free petrol आ रहा है, लीड फ्री पेट्रोल, तो इसका यूज घट गया, ठीक है, इसका यूज घट गया। अब देखिए लिथियम का एक यूज है, ये coolant in fast breeder nuclear reactor. Lithium एक कूलेंट जैसा ये इसका यूज होता है, जो कूल रखता है न्यूक्लियर रिएक्टर को, वहाँ बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होता है तो उसको कूलिंग में एक काम देता है। अब देखिए के सी एल जो होता है वो फर्टिलाइजर्स में काम आता है। यहाँ पे आप पढ़ेंगे बायोलॉजी में एन पी के, एन पी के एक फर्टिलाइजर आता है जिसमें नाइट्रोजन होता है, फास्फोरस होता है और पोटेशियम होता है। तो मेनली जो एग्जाम में अगर क्वेश्चन है आपका जो फर्टिलाइजर से, ये कौन से फर्टिलाइजर से रिएक्ट करते हैं, जैसे कि एन सी एल थ्री, बहुत सारा पी ओ फोर, ठीक है, ये सब फर्टिलाइजर्स हैं। तो अगर आपको क्वेश्चन है कि फर्टिलाइजर्स कौन कौन से हैं, तो ये सब एन पी और के जिसमें हो वो फर्टिलाइजर हो जाते हैं, ठीक है। जैसे के ओ एच है, के ओ एच सॉफ्ट सोप में, एक के ओ एच का यूज है, पोटेशियम के कंपाउंड है के ओ एच, इसका सॉफ्ट सोप में देखिए एक होता है हार्ड सोप, एक होता है सॉफ्ट सोप, ये सॉफ्ट में भी आपको पढ़ने को मिलेगा। देखिए हार्ड सोप में क्या होता है, हार्ड सोप वो होता है जिससे हाथ को, हाथ अगर धोएंगे आप कपड़ा तो आपका हाथ अजब हो जाएगा, मतलब हाथ से ऐसा लगेगा कि कोई हाथ पे कुछ किया है, ऐसा बहुत मेहनत का काम किया है, ये हो जाए, ठीक है, हाथ गजब हो जाता है। और सॉफ्ट सोप में हाथ नरम होता है, ठीक है, और इसमें हाथ ही हो जाता है। अब देखिए अगर पानी, समंदर का पानी क्या होता है, खारा होता है, उसमें एन ए सी एल होता है। तो जो नाइट्रोजन है ना वो हमारे बॉडी को हार्म करता है। अगर कोई समुद्र में नहाए तो उसका क्या होगा, बॉडी, बॉडी पूरा उसका जैसे, जैसे वो साबुन से हाथ धो के आता है ना, वैसे ही उसका बॉडी हो जाएगा। तो जो सोडियम का होता है वो हार्ड होता है और जो पोटासियम होता है वो सॉफ्ट होता है, याद रखिएगा। क्यों हार्ड क्यों होता है, क्योंकि ये एन ए सी एल समंदर वाला, ठीक है, और एक के होता है ये बॉडी वाला। और यहाँ से ये भी याद रखते हैं जो हमारे बॉडी में, हमारे ब्लड में के ज़्यादा होता है, हमारे बॉडी में के ज़्यादा होता है और एन ए कम होता है, ये भी ध्यान रखिएगा। अब देखिए K O H absorb C O two, इसका ऑब्जर्वेंट है, सी ओ टू का ऑब्जर्वेंट है के ओ एच। देखिए इसमें बस याद रखने की जरूरत ये है कि ये के ओ एच है ना, ये बेसिक है, ठीक है, और सी ओ टू एसिडिक है, तो ये रिएक्शन हो जाता है, इसको ऑब्जर्व कर लेता है। अब देखिए एक, एक यहाँ पे यूज दिया है सीजियम का, caesium used in devising photo electric cells, पिछले क्लास में पढ़े थे हम लोग, सी एस के, सीजियम और पोटेशियम क्या, photo electric cells, Chennai super king photo electric cells, ठीक है, ठीक है, thank you, thanks for watching, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सारा playlist के लिए, ठीक है।